नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हो Tech Dside. तो दोस्तों, अगर आपके पास में सैमसंग का स्मार्टफोन है, ए सीरीज़ वाला हो या फिर एम सीरीज़ वाला हो, जिसमें एंड्रॉयड नाइन पाई हो या फिर एंड्रॉयड टेन हो, तो ऐसे में आपको दो सेटिंग्स में आपको बताने वाला हूँ जो कि आपको बिल्कुल ट्राई करनी चाहिए, जिससे आपके फ़ोन की बैटरी 50% मोर यहाँ पे बढ़ सकती है, एक्सटेंड हो सकती है, होगी ही। अब यहाँ पे जो सेटिंग्स है ना, एक्चुअल में यहाँ पे बैटरी को बढ़ाने वाली है फिर बिल्कुल बैटरी सेटिंग्स नहीं है, लेकिन एक्चुअल में जो सेटिंग्स मैं आपको बताऊंगा ये बिल्कुल आपको पता है, लेकिन आपने कभी ट्राई नहीं की होगी। तो एक्चुअल में जो वर्क करती है उसकी वजह से आपकी बैटरी जो है ना बहुत हद तक बढ़ जाती है। बहुत से बार लोग बोलते हैं कि हम जो है कुछ एप्लीकेशन चलाते रहते हैं लेकिन बैकग्राउंड में प्रोसेस चलती रहती है, ऐसे में बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन होती है, इंटरनेट का कनेक्शन सही से प्रॉपर नहीं मिल पाता किसी एक पर्टिकुलर ऐप को, या फिर हम रात को फ़ोन जब यहाँ पे रख देते हैं, फ़ोन जब रखने के बाद में सुबह उठते देखते हैं तो 15 20 30 परसेंट तक यहाँ पे बैटरी ड्रेन हो चुकी होती है। इसके लिए हम क्या करना चाहिए? अब यहाँ पे जो दो ट्रिक्स है, ट्रिक्स तो नहीं है, सेटिंग्स है, बिल्कुल आसान है। और आपको बोलूँ तो ये जो सेटिंग्स का नाम है, सबसे पहले आप बात करता हूँ यहाँ पे, तो पहला है यहाँ पे फोकस मोड और दूसरा है यहाँ पे जो है वो विंड डाउन यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब. अब ये कैसे करते हैं, आपको ये डिजिटल वेलबींग में मिल जाएगा। अब ये कैसे करना है, इसको क्या करना है, कैसे करना है, सब कुछ जानते हैं और आपकी बैटरी आप कैसे बढ़ा सकते हो, तो इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो ये रहा सैमसंग का एक स्मार्टफोन। आपके पास में कोई भी स्मार्टफोन हो सकता है जो कि A fifty S, A fifty one, A fifty, A seventy, A seventy S, जो भी स्मार्टफोन है, अगर उसके अंदर आपको एंड्रॉयड नाइन पाई हो, एंड्रॉयड टेन हो और उसमें आपको चाहिए डिजिटल वेलबींग, ओके। तो आपको करना क्या है कि आपको सबसे पहले ढूंढना है फोकस मोड। अगर आपको यहाँ से नहीं मिलता है तो आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर। अब आपको जाना है यहाँ पे डिजिटल वेलबींग के अंदर। आपको अच्छे से पता है कि ये करता क्या है। तो ये जो करता है आपके जो है, आप जो भी ऐप्स वगैरह ट्रैक करता है कि आपने कितना टाइम पबजी को दिया, आपने कितने समय तक यूट्यूब देखा, आपने कितने समय तक टिकटॉक देखा, आप उसके हिसाब से उसे ब्लॉक भी कर सकते हो उतने वक्त के लिए, ओके। तो सब कुछ आपके हाथ में होता है, आप अपने हिसाब से आपके हैबिट को और जो अगर आपको लत लगी है तो उसको आप जो है कंट्रोल में कर सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि कितने समय तक आप जो है यहाँ पे इसके ऊपर टाइम स्पेंड कर रहे हैं। साथ ही में फोकस मोड, विंड डाउन और पेरेंटल कंट्रोल भी होता है कि अगर आपके बच्चे कुछ अगर गलत कंटेंट देख रहे हैं, ज़्यादा अगर देख रहे हैं कुछ कंटेंट, तो आप अपने हिसाब से उस कंटेंट को लॉक कर सकते हो, ब्लॉक कर सकते हो। अपने हिसाब से बच्चों को क्या देखना है वो भी आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे दो फीचर्स हमारे बहुत ही काम के हैं जो कि हम इसका यूज़ करेंगे बैटरी बढ़ाने के लिए। सबसे पहला है फोकस मोड और दूसरा है विंड डाउन। विंड डाउन जो है वो है यहाँ पे एक्चुअल में देखा जाए तो डू नॉट डिस्टर्ब है, ओके, डू नॉट डिस्टर्ब. तो यहाँ पे सबसे पहले जो है फोकस मोड, जैसे हम इसे टैप करते हैं यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस आपको आएगा। अगर आपने फर्स्ट टाइम चालू किया तो आपको ये ऊपर बताएगा कि ये जो है जब भी आप इसे एक्टिवेट करोगे तो आपके जो सभी ऐप्स है वो जो है वो ब्लॉक हो जाएंगे और आप जिन ऐप्स को चूज़ करेंगे वही ऐप्स जो है रन में रहने वाले। तो यहाँ पे बेसिकली इसी फॉर्मेट के ऊपर ये काम करता है और हमने इसे इसलिए चूज़ किया है। तो जो भी आपको ऐप्स यूज़ करना है, जैसे कि आपके फ़ोन में सभी ऐप्स जो है आपको यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है, ओके, आप देख लीजिए ठीक से, एडिट पे आपको क्लिक करना है और आपको जो जो ऐप्स आप यूज़ करते हो डेली रेगुलर रूटीन के अंदर उनको सभी को आपको चूज़ कर लेना है, ओके।
तो यहाँ पे आपके फ़ोन में जो जो ऐप्स आप रोज़ यूज़ करते हो, जैसे कि अमेज़न आपको चाहिए तो आप अमेज़न के ऊपर क्लिक करिए, कैमरा चाहिए, क्रोम चाहिए, फेसबुक आप यूज़ करते हो उसे क्लिक कीजिए, गैलरी यूज़ करते हो उसे यूज़ कीजिए, जियो टी वी, पबजी बस, और टिकटॉक और यूट्यूब। मैं इतने ऐप्स को यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैंने इनको सबको सेट कर लिया है और अभी इसे स्टार्ट करता हूँ। अब स्टार्ट करने के बाद में हो चुका है फोकस मोड ऑन। अब इसे ऐसे हम बाहर निकल जाते हैं, क्लियर कर देते हैं टास्क को। यहाँ पे जिस तरह से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए जो मैंने ऐप्स को चूज़ किया था वही ऐप्स मुझे यहाँ पे दिखने वाले हैं, जैसे कि फेसबुक, उसके बाद में अमेज़ॉन, ओके, उसके बाद में जियो टी वी, टिकटॉक, ओके, इस तरह से सभी ऐप्स, गैलरी। और यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे जब भी आप जो है ये चालू करते हैं फोकस मोड तो आपको कॉलिंग यानी कि कॉल आप कर सकते हो, ये बंद नहीं होगा। साथ ही में आप मैसेज भी कर सकते हो, मैसेज भी बंद नहीं हो सकता, सेटिंग्स भी नहीं बंद हो सकती, साथ ही में क्लॉक भी बंद नहीं होगा और प्ले स्टोर भी बंद नहीं होगा। तो ये पांच जो चीज़ें हैं वो विंड डाउन करने के बाद में, या फिर अगर आप जो है वो ब्लॉक भी करते हो सभी ऐप्स को तो भी ये चालू रहने वाले हैं, ओके। तो ये बिल्कुल इसेंशियल है, तो ये चालू रहेगी, ये सिस्टम्स में ऑन रहते हैं। बाकी जो ऐप्स है जिस तरह से आप देख सकते हो सब कुछ बंद हो चुकी है, ब्लॉक पर्टिकुलरली पूरी तरह से ब्लॉक हो चुकी है। तो आप इसके ऊपर आप देखो तो कोई भी जो है नोटिफिकेशन नहीं आएगी। अगर आपका व्हाट्सअप आपने ब्लॉक कर रखा है इस तरह से तो आपको कोई मैसेज वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। तो आपका फ़ोन जो है बैकग्राउंड में इन ऐप्स को बिल्कुल ब्लॉक कर देता है। ऐसे में यहाँ पे बैकग्राउंड में भी नहीं चलते, ना ही इनको चलने की कोई परमिशन होती है, तो ये बैटरी भी कंज्यूम नहीं करते हैं, ना ही इनका कोई सवाल आता है और ना ही इंटरनेट एक्सेस को भी लेते हैं। तो ऐसे में अगर आप किसी पर्टिकुलर ऐप को एक्सेस देना चाहते हो इंटरनेट की, अगर आप पबजी खेलते हो तो उस समय पे यहाँ पे बहुत ही कारगर होता है। अगर आप खेलते हो पबजी और आपको यहाँ पे पिंग का प्रॉब्लम आता है, नेट वगैरह सही से नहीं मिल पाता, तो उस समय पे आप क्या कर सकते हो कि बस पबजी को सिलेक्ट कीजिए और जो आप ऐप्स यूज़ करना चाहते हो उनको सिलेक्ट कीजिए, एक या दो बस बहुत ज़रूरी होते हैं उनको ही सिलेक्ट कीजिए और फिर आप पबजी खेल के देखिए आपको इंटरनेट का स्पीड बहुत अच्छा मिलेगा, क्योंकि एक पर्टिकुलर ऐप को ही स्पीड जाने वाला है और ऐप की बैटरी भी जो है वो बिल्कुल ड्रेन नहीं होगी पबजी खेलने के वक्त पे भी। तो बहुत ही कारगर फीचर से आप इसे यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे इसका दूसरा फीचर जो है आप समझ लीजिए, जब भी ऑन रहेगा तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आने वाली, बस कॉलिंग आएगा, मैसेज आएगा, प्ले स्टोर चालू रह सकता है, साथ ही में आप जो है क्लॉक और उसके बाद में सेटिंग्स यही चालू रहेगा और जो आप ऐप्स को चूज़ करेंगे वही आप जो है वो चालू रख सकते हो। अब जो दूसरा फीचर्स है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, जो कि है विंड डाउन का, जो कि यहाँ पे एक्चुअल में मैंने आपको बताया कि ये एक प्रकार से है जो कि है do not disturb. अब इसे हम एंड कर देते हैं। विंड डाउन क्या है, विंड डाउन को जैसे हम ऑन करेंगे यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ऊपर दिखाई wind down before bed by changing the screen to grey scale और ब्लॉकिंग नोटिफिकेशन। जैसे आप इसे ऑन करते हो तो आपकी स्क्रीन जो है वो ब्लैक हो जाएगी, ग्रे हो जाएगी, कलरफुल नहीं रहेगी। और यहाँ पे कुछ ब्लॉकिंग हो जाएगी नोटिफिकेशन। ओके, तो हम इसे सेट करते हैं। सेटिंग का टाइम रखा है हमने रात को ग्यारह बजे से लेकर सुबह सात बजे तक। अब अब इसे जो है वो चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे इसे ऑन करना है और यहाँ पे शेड्यूल लिखा हुआ है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इस तरह से इन्हें हटा सकते हो। बस यहाँ पे फ्राइडे, सैटरडे, संडे, यहाँ पे तीनों दिन तक यहाँ पे ये जो है वो शेड्यूल होगा। अगर आपको सात दिन चाहिए तो आप सात ही दिन को यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हो। अब यहाँ पे जो है हम क्या करते हैं कि अभी इस टाइम पे आपको करके दिखाते हैं कैसे। तो अभी यहाँ पे बजे है छः बज के चार मिनट, यानी अठारह बज के चार मिनट। अब हम कर लेते हैं अठारह, अठारह बज के चार मिनट। ओके, यहाँ पे देखिए ये ग्रे स्केल हो चुका है, यहाँ पे ऑन हो चुका है शेड्यूल। ये देखिए पूरी स्क्रीन हो चुकी है यहाँ पे बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट ग्रे हो चुकी है। यहाँ पे आपके फ़ोन में कोई भी ऐप्स जो है वो ब्लॉक्ड नहीं होते, समझ लीजिए। इसमें आपको कोई भी ऐप्स ब्लॉक नहीं करना पड़ते, बस आपकी स्क्रीन जो है वो ग्रे हो जाती है, कलर पूरी तरह से यहाँ पे जो है ब्लैक एंड वाइट हो जाता है। ओके, अब जैसे आप यहाँ पे जो है ब्लैक एंड वाइट होने के बाद में आप सभी जो नोटिफिकेशन है, व्हाट्सअप हो, फेसबुक हो, सब कुछ आपको आने वाली है, ये ब्लॉक नहीं करता, बस म्यूट करता है। अब यहाँ पे करना क्या है आपको कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से, यहाँ पे आप देखो कि टर्न ऑन now, यहाँ पे बताया गया है कि mute all calls, alerts and media except for you select exceptions. Okay, तो अगर आप इसे ऑफ करते हो तो यहाँ पे जो भी आप कॉलिंग वगैरह आपको आती है, मैसेज आते हैं, तो उनकी जो नोटिफिकेशन आपको सुनाई देगी। अगर आप इसे ऑन करते हो तो आपको म्यूट हो जाएगा, आपको कोई भी मैसेज की टोन नहीं आएगी, आपको रिंग टोन यहाँ पे सुनाई देगी, आएगा आपको फ़ोन आएगा, मैसेज आएगा, लेकिन वो आपको सुनाई नहीं देगा। ओके, इस तरह से आप इसे सेट कर सकते हो। यहाँ पे हाइड क्या कर सकते हो, यहाँ पे यहाँ पे हाइड ऐप्स आइकॉन बैजेट्स आप इसे हाइड कर सकते हो। उसके बाद में हाइड फ्रॉम नोटिफिकेशन लिस्ट, इसे भी आप हाइड कर सकते हो। साथ ही में डोंट पॉपअप नोटिफिकेशन, आपको जो पॉपअप नोटिफिकेशन आती है जो कि है व्हाट्सअप वगैरह की, तो उसे मैंने जो है ऑन कर रखा है, तो यहाँ पे मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगी। यहाँ पे हाइड स्टेटस बार, तो ये भी स्टेटस बार जो है वो भी हाइड हो सकता है, तो मैं इसे हाइड नहीं करूँगा। तो यहाँ पे आप सिर्फ हाइड कर सकते हो, ब्लॉक नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इतना फ़ायदा है इसका, जब भी आप रात को सो रहे हो तो आप अगर इसे ऑन करते हो तो आपको यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन की जो है वो रिंगटोन वगैरह सुनाई नहीं देगी, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो और फ़ोन जो है वो ग्रे स्केल में चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको पता है कि ये जो है फ़ोन सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आता है और साथ में अगर ग्रे स्केल हो जाता है तो आपके फ़ोन में जो है बैटरी खपत भी कम होती है। उस मोड को आप जब भी ऑन करते हो तो आपकी बैटरी बहुत हद तक बच जाती है। और आप अगर ऐसे ग्रे स्केल के ऊपर भी डालते हो तो आपको जो है फ़ोन को ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से बार लोग क्या करते हैं आपको कि यहाँ पे फ्लाइट मोड को ऑन कर देते हैं और उसके बाद में फ़ोन को बंद करके रख देते हैं, शायद से उन्हें लगता है कि बैटरी और ज़्यादा ड्रेन नहीं होगी। तो आप इसके जगह पे आप जो है विंड डाउन को यूज़ कर सकते हो या फिर आप जो है वो फोकस मोड का यूज़ कर सकते हो। तो I think मुझे लगता है कि आपको यहाँ पे ये जो है सेटिंग्स समझ में आई होगी, आप सभी फ़ोन्स में कर सकते हो। और अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।